हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे youtube channel JrTutorials में। फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो बना रहा हूँ एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। खास तौर पे मैं बता दूँ तो टेंथ एंड ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट्स हैं हमारे महाराष्ट्र बोर्ड के, उसके लिए ये वीडियो मैं खास तौर पे बना रहा हूँ, बिकॉज ये वीडियो में आपको मैं बताने जा रहा हूँ टेंथ एंड ट्वेल्थ बोर्ड के रिजल्ट्स एक्सपेक्टेड डेट के बारे में एंड दोस्तों पेपर चेकिंग का क्या कंडीशन है, आपके रिजल्ट्स कितने तारीख तक आ सकते हैं और हमारे जो महाराष्ट्र बोर्ड से उसके पेपर चेकिंग का प्रोसेस कैसे चल रहा है, ये सभी चीज़ ये वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है दोस्तों। तो ये वीडियो हम शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, जैसा कि हम आ चुके हैं यहाँ पे जागरण जोश के वेबसाइट पे, ठीक है। आप सबसे पहले मैं आपको एक खबर बता दूँ, यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया हुआ है, ठीक है, that is Maharashtra SSC and HSC result 2020 evaluation begins. मतलब क्या हो गया है, इवैल्यूएशन जो पेपर चेकिंग का प्रोसेस जो है वो दोस्तों एक बार फिर से शुरू हो गया है। अमाइड लॉकडाउन, मतलब लॉकडाउन है फिर भी ये जो पेपर चेकिंग का प्रोसेस है वो शुरू कर दिया गया है एंड जो रिजल्ट है उसका एक्सपेक्टेड डेट भी यहाँ पे कह दिया है, result expected by tenth of June. जी हाँ दोस्तों, 10 जून तक आपका रिजल्ट जो है वो आ सकता है, ऐसा खुद यहाँ पे जागरण जोश वेबसाइट पे लिखा हुआ है। इसका मतलब जो महाराष्ट्र बोर्ड के ऑफिशियल्स है, जो पेपर चेक करने वाले, वो कॉन्फिडेंट है कि हमारा जो पेपर चेकिंग का प्रोसेस है वो लगभग 10 तारीख तक कंप्लीट हो जाएगा एंड आपका जो रिजल्ट है वो मे बी 10 जून तक आपका रिजल्ट डिस्प्ले हो जाएगा। तो पूरी खबर क्या है सब पढ़ते हैं डिटेल में। तो आगे हम देखते हैं क्या लिखा है यहाँ पे। Latest update claims that the Maharashtra board 10th and 12th results are expected to be declared on 10th June 2020। मतलब 10th and 12th board के जो रिजल्ट्स है 2020 के, वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ पे कि वो 10th जून तक आ जाए। As per the recent media report, the Maharashtra state government has decided to allow the evaluation process. दोस्तों आपको जानकारी के लिए बता दूं कि जब से लॉकडाउन हुआ है तब से आपका एक भी पेपर चेक नहीं हुआ था, बिकॉज आपका जो भी पेपर था वो सेंटर्स में रखे गए थे, स्कूल कॉलेजेस में रखे गए थे। तो वहाँ से जो भी पेपर चेक करने वाले जो हमारे इन्विजिलेटर होते हैं, सुपरवाइजर्स होते हैं एंड जो टीचर्स होते हैं जो पेपर चेक करते हैं, उन तक वो पेपर नहीं पहुंच पा रहा था। तो पेपर नहीं पहुंच पाने से आपका पेपर नहीं चेक चेक हो पा रहा था, जिसकी वजह से आपके रिजल्ट आने की जो संभावना थी वो बहुत बढ़ गई थी। एंड कुछ लोग तो ऐसा कह रहे थे, कुछ खबरें सामने आई थी कि जो रिजल्ट है आपका वो अगस्त महीने तक जा सकता है, जो कि बहुत ज़्यादा लेट कर देगा और आपका जो जो न्यू एकेडमिक प्रोसेस है उसमें भी आपको बहुत लेट करना पड़ेगा। तो ये जो आपका खबर है, रिसेंटली खबर है, यहाँ पे 2-3 दिन पुराना खबर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियरली उन्होंने बोला कि रिसेंट मीडिया रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली यहाँ पे क्लियर बोल दिया है कि महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट ने डिसाइड कर दिया है अलाउ करने के लिए इवैल्यूएशन प्रोसेस। जो आपका पेपर चेकिंग का प्रोसेस अटका हुआ था, लॉकडाउन है फिर भी उनको परमिशन दे दी गई है कि आप जाओ पेपर कलेक्ट करो एंड पेपर को चेक करके फटाफट सबमिट करो, सो दैट महाराष्ट्र जो गवर्नमेंट है वो रिजल्ट को जल्द से जल्द और टाइम पे डिस्प्ले कर पाए, ऐसा उन्होंने क्लियर कट कहा है। और आगे क्या खबर बोला है देखते हैं हम आगे ध्यान से।
ठीक है, evaluation process for Maharashtra tenth and twelfth examination amidst the COVID nineteen lockdown. Lockdown होते हुए भी ये डिसीजन लिया गया है कि आप निकल सकते हो और पेपर चेक करने के लिए जा सकते हो, पेपर कलेक्ट कर सकते हो और अपने घर पे लाके चेक कर सकते हो। Decision has been taken by the state government. ये किसने लिया? हमारे स्टेट गवर्नमेंट ने लिया है to ensure that the Maharashtra board class tenth and twelfth examination results are declared on time. मतलब ये सोचते हुए किया है कि महाराष्ट्र का टेंथ एंड ट्वेल्थ बोर्ड का जो रिजल्ट है वो टाइम पे डिक्लेयर कर पाए हमारी गवर्नमेंट। यही देखते हुए कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन होने के बावजूद टीचर्स लोग को परमिशन दी गई है ताकि वो लोग पेपर चेक कर सके। आगे क्या बोला है, the Maharashtra board SSC and HSC results will be declared on the official website of the state board. और क्लियर कट यहाँ पे कह दिया है कि 10 जून तक आपका रिजल्ट जो है वो आ सकता है और कहाँ पे आएगा, official website of the state board. State board का जो भी ऑफिशियल वेबसाइट है, जैसा कि आपको पता ही है कि S S C dot nic dot in जो आपको है महा रिजल्ट जो है वो आपको मैं बता दूंगा कि जब भी रिजल्ट आएगा तो मैं आपको वीडियो बना के लेके आ जाऊँगा कि कैसे आप रिजल्ट को अपना देख सकते हो, तो वो सब बात की बात है। लेकिन यहाँ पे आपको बस इतना बता रहा हूँ कि वेबसाइट जो है स्टेट बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट वहाँ पे आ जाती है। यहाँ पे और एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट खबर बोला है, teacher moderators and contract contractors allowed to travel. मतलब उनको ट्रैवलिंग की परमिशन मिल गई है। किसको? जो आपके पेपर चेक करते हैं टीचर्स को, जो आपके मॉडरेटर होते हैं, चीफ मॉडरेटर होते हैं, कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं, वो उनको परमिशन दे दी गई है, स्पेशल परमिशन मिली है कि आप ट्रैवल करिए, जहाँ पे भी पेपर है वहाँ से पेपर लेके आइए, अपने घर पे चेक कीजिए एंड वो पेपर को फिर से सबमिट किए कीजिए ताकि जो ऑफिशियल्स है वो जल्द से जल्द रिजल्ट को डिस्प्ले करवा पाए एंड चेक कर पाए पेपर को। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे क्लियरली बोला according to the media reports teacher moderator and officials involve in the assessment of class tenth and twelfth exam will be allowed to travel. Allow कर दिया उनको फॉर ऑफिशियल वर्क, जितने भी ऑफिशियल वर्क रहेंगे कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन होते हुए भी ऐसा परमिशन उनको दे दिया गया है। और क्या बोला है यहाँ पे, facilitating time timely completion of the evaluation process. ये देखते हुए कि आपका जो इवैल्यूएशन प्रोसेस है वो टाइम पे कंप्लीट हो पाए and thereby declaration of results on time and आपका रिजल्ट जो है वो टाइम पे आ जाए। Maharashtra state government pass a government resolution which also allow teachers and involve in the checking of papers and contractor who transport answer sheet to the exam evaluation centre जो है आपका to travel during the lockdown, ताकि वो uh, जो लॉकडाउन पीरियड है वहाँ पे भी फिर भी ट्रैवल कर पाए और उनको कोई भी रोके टोके ना, ऐसा उन्होंने परमिशन दिया हुआ है। G R pass by additional chief secretary Vandana Krishna. एक जी आर भी पास किया, जनरल रिपोर्ट पास किया गया है कि वो अलाउ करता है, किसको अलाउ करता है, also allow Maharashtra board official to travel. जो महाराष्ट्र बोर्ड के ऑफिशियल्स है उनको travel and investigate the exam centre की, एग्जाम सेंटर को इन्वेस्ट इन्वेस्टिगेट करे ताकि जो आपका पेपर चेकिंग का प्रोसेस है वो बराबर चल रहा है कि नहीं एंड जो भी प्रोसेस है रिजल्ट डिस्प्ले करवाने का ये भी चीज़ बराबर हो रहा है कि नहीं, और ये चीज़ भी देखते हुए इन्वेस्टिगेशन होगी कि कोई वायोलेशन या फिर चीटिंग तो नहीं हो रहा है कोई भी रिपोर्ट तैयार करने के लिए या फिर रिजल्ट तैयार करने के लिए या फिर पेपर चेकिंग का जो प्रोसेस है उसमें कोई चीटिंग तो नहीं हो रहा है। तो ये सब चीज़ को देखते हुए यहाँ पे जो एडिशनल चीफ सेक्रेटरी हमारे वंदना कृष्णा जी, उन्होंने एक जी आर भी पास किया हुआ है ताकि वो सभी चीज़ उनके अंडर में देख रेख में हो सके, ऐसा क्लियर कट बोल दिया है। ठीक है, और भी ऐसा थोड़ा बहुत खबर है दोस्तों, वहाँ पे आपका मैं एक मिनट लूँगा, ज़्यादा इतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन फिर भी आप सुन सकते हो कि फाइनल पेपर Ssc एग्जाम जो है वो कैंसिल हो गया था। तो यही देखते हुए जो हमारे वर्षा गायकवाड़ मैडम जी हैं उन्होंने आपका जो लास्ट पेपर है ज्योग्राफी वो कैंसिल कर दिया गया था। वो उसका जो मार्क्स है वो कैसे दिया जाएगा अभी तक सामने नहीं आया, लेकिन आपको जस्ट वेट करना है, जल्द से जल्द वो चीज़ भी सामने आ जाएगा। तो वगैरह ऐसे बहुत सारी खबर है। Hsc का तो आपका टोटली एग्जाम जितने थे वो कवर हो चुके थे महाराष्ट्र बोर्ड में, Ssc के जितने एग्जाम से सब हो चुके थे दोस्तों। तो यही था हमारा आज का वीडियो दोस्तों, इसमें मैंने आपको बस एक ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताया है। आप सोच सकते हो वो खबर इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको अभी से ही वो चीज़ के लिए मेंटली एंड फिजिकली दोनों प्रिपेयर रहना है कि आपका जो रिजल्ट है वो 10 जून तक आ सकता है दोस्तों। तो कुछ लोग टेंशन में आ जाएंगे, लेकिन कुछ लोग उम्मीद भी कर रहे थे कि जल्द से जल्द रिजल्ट आ पाए, लेकिन जितना जल्दी आएगा उतना ही अच्छा है आप लोग के लिए, ताकि आपका जो न्यू एकेडमिक सेशन है वो जल्द से जल्द शुरू हो पाए एंड आप लोग फिर से लॉकडाउन ओपन होने के बाद अपने कॉलेजेस एडमिशन ले सको जाके। तो दोस्तों ये था हमारा आज का अपडेट। एक बार फिर रिपीट करूँगा कि अपडेट में यही था कि आपका जो 10th का एंड 12th का जो रिजल्ट है वो 10 जून के आसपास आपका आ सकता है। ऑफिशियल वेबसाइट जो भी महाराष्ट्र बोर्ड का होता है उस पर डिस्प्ले हो जाएगा। तो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, शेयर कीजिएगा अपने सारे 10th स्टैंडर्ड एंड 12th स्टैंडर्ड के फ्रेंड्स लोग के साथ, रिलेटिव्स के साथ, सबको बता दो कि 10th जून तक आपका रिजल्ट एक्सपेक्टेड है, आ सकता है। एंड अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो, कंटेंट्स हमारे अच्छे लगते हैं, इसी प्रकार के हम updates 10th 12th and university level के जितने भी अपडेट्स होते हैं, एजुकेशन रिलेटेड अपडेट्स होते हैं, पल पल की खबर हम आपके लिए लेके आते रहते हैं दोस्तों। तो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर देना दोस्तों एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को। तो दोस्तों मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.